नमस्कार मैं हूँ विचया और आप देख रही हैं फिल्बी वीट जैसा कि आप सब जानते हैं कि रनवीर सिंग और दिपिका पादुकोंड बॉलिवुट के एक बेस्ट कॉपल में शुबार हो चुके हैं दोनों की केमिस्ट्री आपने कई जगों पर देखी रनवीर सिंग तो दिपिका पादुकोंड के जबर्दस दिवाने हैं ये हर कोई जानता है लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं जो खुद रनवीर सिंग ने बताया जी हाँ, रनवीर सिंग ने अपनी वाइफ दिपिका पादुकों की कई अच्छाईयां बताई है लेकिन अब जो हम आपको बताने जा रहे हैं उससे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे भर मीडिया के साव ने उन्होंने जो बताया वो और भी हैरान करने वादी बात है नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है बलकि ये है पोफिक्ट हस्बेंड वाइफ की बॉंडिंग जहां ये खबर बहुत ही इंटरेस्टिंग है जब से रनवीर और दिपिका की शादी हुई है तब से उनके चाहने वाले उनके खुशाल जिन्दगी के बारे में जादा से जादा जानना चाहते हैं तो ये लिजे एक और नियोज हम आप के लिए लेकर रहे हैं रनवीर सिंग दिपिका की अक्सर तारीफ करते नजर आते रहते हैं। हाली में गली बॉय के एक प्रमोशन इवेंट में दिपिका के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा मैं दुनिया अगा सबसे खुश नसीब व्यक्ति हूँ। दिपिका मुझे घर पर रसम चावल पका के खिलाती है। और इस इंट्रिव्यू के दरान रनवीर सिंग का चेहरा शर्म से लाल हो गया था। इसके अलावा रनवीर सिंग ने और भी कई वादे की। इसके बाद मेडिया ने रनवीर सिंग से सवाल किया कि दिपिका आपकी अजीव स्टाइल और लुक के बारे में क्या कहती है। इस पर बात करते हुए रनवीर कहते हैं दिपिका को मेरे और मेरे स्टाइल और लुक की आदत बढ़ गई है मेरे बारे में बात करते हुए दिपिका कहते हैं कि आप हर छे महिने में अपने आपको बदल लेते हो और मुझे एक अलग आदमी लगते हो विल जैसा कि आप जानते हैं कि जिस तरह से रनवीर और दिपिका की केमिस्ट्री देखी जाती है, उसी तरीके से रनवीर सिंग अपने ड्रसिंग स्टाइल के लिए जाने जाते हैं, उनका ड्रसिंग स्टाइल थोड़ा अलग होता है, जो उन्हें बाकियों से बिलकुल की, दोनों ने दो रिती रिवाजों से शादी की, इन दिनों रनवीर सिंग अपने जल दाने वाले फिल्म गली बॉइ के प्रोमोशन में बिजी है, इस फिल्म में रनवीर सिंग आलिया भट के साथ दिखाई दे रहे हैं, ये पहली बार होगा जब बड़े परदे पर प्रोमीर बहुत एक्साइटेड हैं और उनकी एक्साइटमेंट उनके हर प्रोमोशन पर बहु भी देखी जा सकती है फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही